अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। Welcome to jiakvlogs। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो जी सुबह हो गई और आज मेरी अम्मा ने मुझे नए तरीके का नाश्ता बना के दिया, जिसको अम्मा ने नाम दिया है कि ये है ऑमलेट पराठा। तो सारी चीज़ें ऑमलेट वाली थी, उसके अंदर बस आटा ऐड कर दिया, अंडा ऐड कर दिया और सारा कुछ, और वो ऑमलेट ही होता है, बस रोटी की तरह थोड़ा सख्त सा हो जाता है। तो ये खाएंगे और इसके बाद करेंगे घर के बाकी काम। तो आज जी मेरा भाई भी आ गया है, फ़ातिमा भी आ गई थी और घर की थोड़ी सी रौनक जो है वो वापस आ गई है। दो बहनें अभी अपने घरों में ही हैं, वो उनका तो कोई प्लान नहीं है आने का, लेकिन फिर भी थोड़े लोगों से कुछ मेंबर जो है ज़्यादा हो गए हैं, तो वही रौनकें जो है दोबारा से आ गई। और मेरा भाई हर महीने एक दिन बस आता है, जैसे थर्सडे को आता है, फ्राइडे को चले जाता है। तो मैं तकरीबन उससे पाँच माह बाद मिली हूँ और बस अल्लाह ताला सबको खुश रखें, आबाद रखें। यहाँ जी नाश्ता हो गया, उसके बाद मैंने सोचा थोड़ी सफाइयाँ शफाइयाँ कर लेते हैं, गंदे घर पर फिर अच्छे भी नहीं लगते। अगर थोड़े दिन के लिए मेहमान आए तो फिर तो खिदमतें ही होती हैं, लेकिन अगर थोड़े दिन ज़्यादा हो जाए, ज़्यादा दिन हो जाए तो फिर थोड़ी सी हेल्प भी करवानी पड़ती है मेज़बानों की। तो बस फिर मैं भी आज झाड़ू उठाया और मैंने सोचा कि आज सारे घर की अच्छी तरह सफाई करती हूँ, सारे रूम की चीज़ें वगैरह सेट कर ली, सफाई करेंगे। और ये जो फ़र्श है ना, ये देखने से बस इसकी खूबसूरती ज़्यादा है, लेकिन ये इस पर इतना मट्टी सी जमा हो जाती है, इतनी मट्टी कि ज़र्रे भी जो है वो नज़र आते हैं। तो इस फ़र्श को साफ़ करना ना थोड़ा मुश्किल है दूसरे वाले से। देखने में काफ़ी अच्छा लगता है लेकिन सफाई में थोड़ा मुश्किल है। एक प्लस पॉइंट ये हो गया कि पहले हादिया के पेपर्स हो रहे थे, वो पढ़ती रहती थी, लेकिन अब तीन चार दिन की जो छुट्टियां हो गई हैं आइज़ इन्फेक्शन की वजह से, तो उसको बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि सारे इकट्ठे हुए हुए हैं और इस की मेरी जो है किताबों से जान छूट गई। जो वैसे छुट्टियां होती हैं, संडे की हो गई या ट्वेंटी थर्ड मार्च की या जो भी ऐसे की होती हैं, वो कंफर्म होता है कि ये तो होनी ही होनी है। लेकिन ये जो ऐसे कि अचानक हो जाए ना, तो इनकी तो अपनी ही खुशी है। मुझे याद है एक दफ़ा क्वारंटीन के दौर में हम हॉस्टल में थे, तो अचानक हमें छुट्टियां हो गई और और फिर तो जो खुशी से चीखें निकली है ना, मज़ा ही आ गया। और हॉस्टल में तो और भी ज़्यादा कि बस अब घर चले जाएंगे, जल्दी से भी पैकिंग की और हम वापस आ गए। तो वो भी बहुत ज़्यादा छुट्टियां हुई थी, लेकिन इतनी छुट्टियां भी ना हो फिर घर बैठा बंदा बोर भी हो जाता है।
यहाँ जी मैं दूसरे कमरे में आ गई, यहाँ हादिया बैठी पढ़ रही थी और जो इस पेपर में उसकी छुट्टी नहीं थी उसने सोचा कि थोड़ा सा उसको देख लूँ ताकि मुश्किल ना हो। बस इसकी भी बेडशीट वगैरह सेट की, यहाँ भी झाड़ू देंगे। और, और ये जो बेडशीट्स हैं ना, ये दिन में पता नहीं कितनी दफ़ा ख़राब होती हैं और कितनी दफ़ा हम इन्हें सेट करते हैं। जो घर की ख़वातीन है वो तो बेडशीट, उनकी आधी ज़िंदगी तो बेडशीट ठीक करने में गुजर जाती है। अच्छा, मैं इतनी मेहनत से व्लॉग बनाती हूँ, उसको एडिट करती हूँ सारा कुछ, लेकिन आप कमेंट नहीं करते। मैं इतनी दफ़ा मैंने रिक्वेस्ट की है कि एक छोटा सा कमेंट जो है वो वीडियो के एंड पे कर दिया करें और उससे मुझे खुशी होती है, लेकिन दिन ब दिन कमेंट्स जो हैं वो कम से कम होते जा रहे हैं। तो थोड़ी सी हिम्मत मार लिया करें, एक कमेंट से आपका कुछ भी नहीं जाना। मुझे मेरा एच बी जो है इससे शायद थोड़ा ज़्यादा हो जाए, वैसे उसकी कमी ही रहती है। अच्छा, एक दो दिन पहले नुमान आए, उन्होंने अचानक सरप्राइज़ दिया, मुझे कॉल भी कर ली और मैंने पूछा कहाँ है, बोले ड्यूटी पे हूँ। वहाँ से बेल बजी, हादिया ने दरवाज़ा खोला तो वो नुमान, और तब मेरा जो रिएक्शन था ओ my God. तो जिमल जो है पहले कम ही गई ना नुमान के पास, पहचाने ही ना, लेकिन थोड़ी देर बाद सेट हो गई। उसके बाद फातिमा आई, उसके साथ भी ऐसे ही किया, थोड़ी देर रोई लेकिन सेट हो गई। लेकिन अब्दुल्ला आया है कल से, उसके पास जा ही नहीं रही, वो जब सामने आ जाता है रोने लग जाती है, तो उसका दिल करता है कि मैं इसको उठाऊं, लेकिन वो जो है परेशान है। तो काम वगैरह कर लिया, उसके बाद हमारा प्लान बन गया कि हम जाते हैं थोड़ी चीज़ें ले आते हैं, लेज़ वगैरह। हाँ, फ़ातिमा ने अपने हॉस्टल के लिए भी कुछ लेनी थी, कुछ घर ला के रख लेते हैं ताकि देर सवेर कभी भूख लगे तो बंदा ये खा लेता है। तो बस फिर हमने तैयारी की और हम चल पड़े। अच्छा, यहाँ जिमल को ना बहुत कम मौका मिलता है कि बाहर जाए, बहुत ही ज़्यादा कम। तो वो इतनी पागल हो जाती है ना जब बाहर जाती है तो इतनी ज़्यादा खुश कि हर चीज़ को बस मैं पकड़ लूँ, बस मैं तो अब नई दुनिया में आ गई, इतनी इसको फिरने की आदत पड़ गई है। यहाँ भी जिमल की कोशिश थी कि मैं हर चीज़ को अपने हाथ में पकड़ लूँ, बस फिर मैं, फ़ातिमा और हादिया हम तीनों जो है अपनी चीज़ें इकट्ठी करने लग गए कि जो पसंद थी, जिस जिसको जो फ्लेवर पसंद था वो हमने लिया। उसके बाद जो है चेकआउट करवाया और हम आ गए वापस घर। वापसी पे थोड़ा अंधेरा भी होना शुरू हो गया था। और ये है जी हमारा खूबसूरत सा शहर, और अपना शहर तो हर किसी को ही बहुत ज़्यादा पसंद होता है। वापस आए जब घर तो अम्मी ने हमारी इतनी सारी चीज़ देख के, जो पाकिस्तान के हर घर की हर माँ जो है <laughs> वो ऐसी चीज़ें देख के लाजमी डांटती होंगी। और जब हम घर आए अम्मी ने कहा आ की गंद बला चक ले <laughs> कोई बंदा चंगी चीज़ बना के घर खा ले। तो फिर माएँ कभी कभी ये भी कहती हैं कि माओ की डांट में प्यार ही होता है, तो बस फिर हम इस बात को भी प्यार समझ के इग्नोर कर देते हैं।
तो सारी चीज़ें जो है उनको सेट किया। उसके बाद रात की खाने की तैयारी शुरू हो गई। उसके लिए कुछ फ्रूट्स थे वो अम्मी ने कटिंग किए हुए थे। उसके बाद मैंने सारे जो है दही के अंदर मसाले वगैरह डाले और उसके बाद सारों को मिक्स कर दिया। और चने जो बॉयल थे वो भी मैंने डाले। फ्रूट चाट में चने जो हैं बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं। इसके अंदर जो क्रीम डालनी थी वो थोड़ी फ्रीज़ थी, इसलिए इनको वैसे ही रख दिया और उसको जो है डीफ्रोस्ट होने के लिए रख दिया क्रीम को बाहर। इसके बाद हमने बनाने थे दही भल्ले और दही के लिए जो भल्ले हैं वो घर ही तैयार करने थे। दाल जो है पहले ही भिगो दी थी, उसके अंदर नमक मिर्च डाली, पानी डाला, बेकिंग पाउडर डाला आधा चम्मच। इसको अच्छी तरह ग्राइंड कर लिया और इसके बाद ये क्रीमी सा एक पेस्ट जो है वो बन जाएगा। अच्छा, पीछे जिमल के जो रोने की आवाज़ें आ रही है ना, उनको इग्नोर करें, बच्चे वाला घर है तो बस फिर ऐसी बातें तो चलती ही रहती हैं। साथ हमने बनाई पापड़ी और उसका जो है अमेज़ा हादिया ने उसको अच्छी तरह गूंद लिया। और हम हम सब बहनों में से ना हादिया को कुकिंग का बहुत शौक़ है, वो है भी सबसे छोटी, यूट्यूब से देख के ट्राई करती रहती है और नो डाउट उसकी कुकिंग बहुत ही ज़्यादा बेस्ट बनती है। तो ये उसने अच्छी तरह गूंद के रख लिया। साथ अम्मी ने थोड़ा सा सालन बना लिया क्योंकि अगर किसी ने रोटी भी खानी है साथ तो वो कीमा कीमा पड़ा था उसको साथ बना लिया। ये जी मैं साथ साथ फ्राई कर लूँगी। अच्छा, कढ़ाई देखने में छोटी लगती है लेकिन इसके अंदर अच्छी खासी जो है स्पेस है। तो यहाँ जी फ्राई करूँगी। ये देखें कितने मज़े से फूल गए हैं। अच्छा, जब मैं दही भल्ले बना रही थी तो मुझे अपने कॉलेज वाले दही भल्ले याद आ गए। तब हम दस का एक समोसा लेते थे, दस रुपए की एक दही भल्ले की प्लेट लेनी और इतना मज़े का लंच कर लेना सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ में। और आज तो ट्वेंटी रुपीज़ में आधा समोसा भी नहीं मिलता। तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा दौर था और हम अपने बच्चों को बताया करेंगे कि हम इतने में चीज़ ले लेते थे। जैसे हमारी अम्मी हमें बताती हैं कि उस ज़माने में हम ऐसे चीज़ लेते थे और हमें यकीन नहीं आता, इसी तरह हम अपने बच्चों को बताया करेंगे। तो साथ साथ अम्मी ने बना ली रोटियाँ। अच्छा, इस सारे में जो दो बहनें नहीं आई उनको भी बहुत मिस कर रहे थे, फिर उन्हें कॉल की, कॉल पे गपशप की, वीडियो कॉल कर ली। तो यही सोचते रहते हैं कि कब सारे इकट्ठे होंगे, लेकिन मुश्किल ही होता है, कभी किसी का कभी टाइम मिलता है, सारे अपने अपने जो लाइफ में बिज़ी होते हैं। भल्लों को मैंने पानी के अंदर भिगो दिया था, पकौड़ियों को भी भिगो दिया था। उसके बाद सारी चीज़ें की कटिंग वगैरह कर ली थी। अब सिर्फ टाइम था मिक्सिंग का और सारी चीज़ें जो है मैंने डाल ली। दही जो है हम घर ही जमाते हैं तो उसको अच्छी तरह मैंने फेंट लिया। उसके बाद ये दही भल्ले तैयार कर लिए। इसके बाद जी नमक मिर्च डाल ली। नमक मिर्च मसाले तो हर कोई अपने हिसाब से डालता है। जैसे ही अब्दुल्ला और फातिमा वापस जाएंगे मैंने भी वापस घर चली जाना है, तो फिर वहाँ के व्लॉग्स भी आप देखिएगा, मेरे साथ कनेक्टेड रहें। नए नए व्लॉग्स जो है डेली मैं अपलोड करती रहूँगी। सारा कुछ मिक्स हो गया, ऊपर मुझे समझ नहीं आ रही थी अब मैं क्या स्प्रिंकल करूँ, तो मैंने चाट मसाला डाल दिया। जब डाला तो मुझे याद आया कि इमली की चटनी तो अंदर डाली ही नहीं है।
तो फिर ऊपर जैसे मुझे डिज़ाइन समझ आ रहा था मैं बनाई जा रही थी और हादिया इतना हंस रही थी कि ये आप क्या कर रही हैं, तो ऐसे ऐसे कर दें, यहाँ से लाइन बना दें। <laughs> तो बस जैसे समझ आ रही थी मैंने कर दिया। इसके बाद क्रीम जो है वो मेल्ट हो गई थी, उसको चाट के अंदर मिक्स किया, सारों ने मिल के खाना खाया। आपको ये व्लॉग कैसा लगा मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को subscribe कर दें। मिलते हैं जी एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।